अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं उसामा और आप देख रहे हैं innovative bit solutions. So guys, आज की वीडियो में हम crop tool के बारे में पढ़ेंगे। crop tool का आपने पहले सुना होगा, मोबाइल फ़ोन्स में ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। आपने कोई पिक्चर वगैरह एडिट करनी हो मोबाइल फ़ोन में तो हम इसका यूज़ करते हैं। crop tool का यूज़ करके हम अपनी पिक्चर में से कोई स्पेसिफिक एरिया काटना चाहते हैं तो हम काट सकते हैं। तो मोबाइल फ़ोन्स में ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो ये photoshop में भी ये फीचर दिया गया crop tool का। तो आज की वीडियो में हम crop tool को देखेंगे। बहुत छोटा सा टूल है पर, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है पर। तो चलते हैं हम अपने photoshop की तरफ और देखते हैं crop tool को। तो ये मैंने अपना photoshop ओपन कर लिया है। यहाँ पे ये दिया गया crop tool, ठीक है। इस पर जब हम जाके क्लिक करेंगे, ये देखो ये नीचे आ रहा है crop tool लिखा हुआ। इस पर जाके जैसे ही हम क्लिक करेंगे, ये देखो साइडों पे ना हमारे पास ये ऑप्शन आ गए हैं, ठीक है। इसके ज़रिए हम अपनी पिक्चर को crop कर सकते हैं। ये देखो मैं इसको crop कर सकता हूँ, जहाँ पे रखना है वहाँ पर इसको रख के जैसे ही मैं एंटर करूँगा ना तो हमारी पिक्चर crop हो जाएगी। दोबारा crop करना चाहता हूँ, अब देखो ये crop tool सेलेक्ट आया पड़ा, लेकिन यहाँ पे वो जो कॉर्नर्स आ रहे थे वो ख़त्म हो गए हैं। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ऐसे करके इस पूरी पिक्चर को सेलेक्ट जैसे ही करूँगा, देखो हमारे पास वो दोबारा कॉर्नर्स वगैरह आ गए हैं। जो पीछे हमने ये वाली इमेज crop की थी ना, वो हमारे पास सेव की सेव पड़ी हुई है, वो हमारे पास ख़त्म नहीं हुई, डाटा हमारे पास सेव है पड़ा। तो अगर मैं इसको दोबारा बड़ा करना चाहता हूँ ना, तो ये देखो यहाँ पर रख के जैसे मैं एंटर करूँगा तो ये देखो हमारे पास ये ऊपर वाला हिस्सा दोबारा आ गया है। तो इस तरह हम इसको crop कर सकते हैं। इस पर अब यहाँ पे ऊपर कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे ये पहला ऑप्शन दिया गया है रेशो का। अब जैसे यहाँ पे पहला दिया गया है 1:1, आगे लिखा हुआ स्क्वायर। तो ये 1:1 जो हमारी फेसबुक डीपी होती है, व्हाट्सएप डीपी होती है ना, ये हमारे उस साइज़ का crop बना देगा। जैसे ही मैं इस पर टिक करूँगा तो ये देखो 1:1 का बन गया है। इसको मैं अब जब देखो छोटा कर रहा हूँ तो ये हमारा जो स्क्वायर बना हुआ था वो स्क्वायर का स्क्वायर रह रहा है, हमारी जो प्रोपोर्शन है वो ख़राब नहीं हो रहे। इसको मैं यहाँ से पकड़ के करूँ चाहे जहाँ से मर्जी पकड़ के करूँ, ये हमारा स्क्वायर ही रहेगा। उसके बाद दिया गया है 4:5, इसके ज़रिए हम अपनी पिक्चर्स को crop कर सकते हैं। अब यहाँ पे दिया गया है ओरिजिनल रेशो। अब ये जो पिक्चर का ओरिजिनल साइज़ था ना, यानी कि ये जो हाइट दी गई है, ये विड्थ दी गई है, ये उसी को रखते हुए crop करेगा। इसको मैं बड़ा कर रहा हूँ तो ये देखो हमारी जो विड्थ और हाइट है ना वो ख़राब नहीं हो रही। इसको मैं जितना मर्जी छोटा बड़ा करूँ, ये देखो हमारा जो ये साइज़ है ना हाइट और विड्थ का, वो वही रह रहा है जो हमारी पिक्चर का ओरिजिनल साइज़ है बड़ा। अब यहाँ पे दिया गया है विड्थ, हाइट और रेजोल्यूशन। इस पर जैसे मैं क्लिक करूँगा, अब देखना अभी हम इसको जैसा मर्जी crop कर सकते हैं। अब देखो हमारी इमेज का साइज़ हम जैसा मर्जी रख सकते हैं। इससे ये होता है कि इमेज का साइज़ ख़राब हो जाता है सारा। अब देखना इसको मैं जैसे ही एंटर करूँगा तो अगर आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके करोगे तो आप इसको फ्रीली crop कर सकते हो। आपने जितनी हाइट रखनी है, जितनी विड्थ रखनी है, अपनी मर्जी से रख सकते हो। लेकिन ये ओरिजिनल रेशो जो है ना, ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अगर मैं चाहता हूँ कि हमारी पिक्चर की हाइट और विड्थ ख़राब ना हो, एस्पेक्ट रेशो ख़राब ना हो, तो हम इसको ओरिजिनल रेशो के ऊपर रख के crop करते हैं ताकि पिक्चर की साइज़ वगैरह ख़राब ना हो और हमारी पिक्चर सही रहे। अब यहाँ पे इसको मैं दोबारा इस तरह करूँगा और ये देखो फुल आ गया। इसको मैं फुल ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन दिया गया है स्ट्रेटन का, इसको मैं टिक करता हूँ, यहाँ से ये टिक होगा। इसके बाद मैं ये वाली इमेज ओपन करता हूँ नेक्स्ट, ठीक है ना। अब ये देखो यहाँ पे ना ये जो हमारी ये वाली जो लाइन जा रही है ना, ये थोड़ी सी टेढ़ी आ रही है। ये देखो यहाँ से ऊपर है, यहाँ से आगे यहाँ नीचे जा रही है। अगर मैं चाहता हूँ कि ये बिल्कुल सीधी हो जाए, इसको यहाँ पे क्लिक करके ड्रैग करके यहाँ पे हमने इसको करना है ना। फिर जैसे मैं यहाँ पे लाके छोड़ूंगा ना, ये देखो पिक्चर उसने खुद ब खुद उसको रोटेट करके जितना उसने एडजस्ट करना था उसने ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर दिया है। इसको मैं एंटर करूँगा तो ये देखो अब ये सीधा हो जाएगा, थोड़ी सी लोडिंग होगी। तो ये देखो अब हमारी वो जो लाइन है पड़ी ना वो बिल्कुल सीधी हो गई है। इसको मैं दोबारा सेलेक्ट करके crop करने की कोशिश करूँगा तो ये देखो मुझे दिखा रहा है कि यहाँ से उसने थोड़ी सी पिक्चर को रोटेट किया है। इसको मैं एंटर कर देता हूँ, ये हमारे पास हो गया स्ट्रेटन। यहाँ पे कुछ ये दिए गए हैं, कुछ ग्रिड्स दिए गए हैं, ये आगे जाके हम देखेंगे क्या होते हैं। यहाँ पे दिया गया है डिलीट crop पिक्चर। अब ये क्या चीज़ है पड़ी, ये देखो मैंने ये पिक्चर crop की हुई है, लेकिन जब मैं इसको जाके दोबारा सेलेक्ट करता हूँ ना तो हमारे पास पिछला डाटा आ रहा है। लेकिन जब मैं इस पर टिक करूँगा ना, अब मैं इसको करता हूँ crop, ये देखो मैंने इतना एरिया सेलेक्ट किया है, इसको मैं एंटर करूँगा, हमारे पास ये हो गया crop. अब मैं अगर दोबारा इसको सेलेक्ट करूँगा ना तो ये देखो हमारे पास अब जो बाकी एरिया जो हमने crop किया था ना वो नहीं आ रहा है। इसको मैं ऊपर से यहाँ पे बड़ा करूँगा तो ये देखो हमारे पास पीछे खाली पिक्सल्स आ रहे हैं, यानी कि ट्रांसपेरेंट एरिया आ रहा है, हमारे पास वो एरिया नहीं आ रहा जो हमने crop कर दिया। तो अगर आप इस पर टिक करके crop करोगे तो आपकी पिछली हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी। अब यहाँ पे दिया गया कंटेंट अवेयर। अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास ऊपर थोड़ा सा एरिया आ जाए, यानी कि ये जो आसमान बना हुआ है ना, ये आसमान थोड़ा सा डुप्लीकेट हो जाए, यहाँ पे जो ट्रांसपेरेंट एरिया आ रहा है ना यहाँ पे यही इसी कॉपी थोड़ी सी आ जाए। वैसे तो इसको मैं कॉपी करके वो यहाँ पे लेके आ सकता हूँ, लेकिन photoshop हमें ये काम खुद करके देता है। हमने क्या करना है, हमने इसको चेक करके रखना है। इसको हमने जितना हमें एरिया चाहिए वहाँ पे जाके हम जैसे ही एंटर करेंगे थोड़ी सी लोडिंग होगी, ये थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो ये देखो इसने ऊपर थोड़ा सा एरिया हमारे लिए बना दिया। ये ज़्यादातर जहाँ पे छोटी मोटी स्पेस होती है ना ये उसी के लिए काम करता है। अगर आपने बहुत ज़्यादा एरिया ना बनाना है ना तो वो वहाँ पे ही ना ये ख़राब कर देगा, क्योंकि असल में इसने यहाँ से चीज़ें थोड़ी बहुत उठा के ऊपर लगा देनी होती है, तो इसलिए ये ज़्यादा यूज़फुल नहीं है आपका। अब ये हमारे पास crop tool तो हो गया। अब जैसे ही मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा ना, हमारे पास नीचे आ रहा है टूल पर्सपेक्टिव crop tool, इसमें मैं टिक करता हूँ। इसके लिए मैं नेक्स्ट इमेज पे आता हूँ। अब ये देखो यहाँ पे ये बुक की इमेज दी गई है।
ये उसी तरह काम करता है जैसे हम कैम स्कैनर को यूज़ करते हैं। आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है कैम स्कैनर। उसके अंदर हमारी इमेज जैसी भी हो, स्ट्रेट हो जैसी भी हो, वो हमारे पास बिल्कुल सीधी हो के आ जाती है। यानी कि हमारे पास इमेज जिस तरह भी है, अपनी थोड़ी सी कर्व हुई पड़ी है, बुक ओपन है, उसको वो बिल्कुल सीधा करके दे देता है। तो ये उसी तरह काम करता है। हमने क्या करना है, हमने इस पर यहाँ पे क्लिक करना है, इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद जैसे ही मैं एंटर करूँगा तो ये देखो हमारे पास बिल्कुल ये सीधा हो गया, आ गया। ये वही काम है जो हम कैम स्कैनर से करते हैं। आप ये photoshop से भी कर सकते हैं। अगर कोई आपके पास एक दो पेजेस है पर आप उसको ऐसे सीधा करना चाहते हैं तो photoshop के पर्सपेक्टिव crop tool से कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने यही देखना था कि crop tool क्या होता है, आप इसका यूज़ किस तरह कर सकते हैं। इसमें कुछ छोटे मोटे ऑप्शंस हैं पर जिसका यूज़ करके हम अपने काम को बहुत ईजिली कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक कर दो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस प्लेलिस्ट को भी सेव कर लो। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।